आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं मिस्ट्री ओफ मेल्स होल के बारे में चलिए फी शुरू करते हैं आज की तूफ़ानी वीडियो सो हेलो फ्रेंट्स मैं हूँ सूरच आप देख रहे हैं नॉलज़ वर्ल्ड 007 यूट्व चानल ये होल इतना रहस में है कि गॉवर्मेंट और सिक्रेट एजनसी ने इससे हम लोगों से छुपा कर रखा है और अगर आप इसका लोकेशन खोजना चाहेंगे तो भी आपको नहीं मिलेगा क्योंकि वहां के जो गॉवर्मेंट है इससे मैप से डिलिट करवा दिया है लेकिन आप आखिर तक बने रहे हमारे इस वीडियो के साथ आपको फुल इन्फॉर्मेशन दी जाएगी इस होल के बारे में 19 के समय एक रेडियो शो हुआ करता था जिसका नाम था कॉस्ट ये इंटेलिजनसी और मिस्ट्रियस बेस्ट सो था इस शो में पैरनॉर्मल चीजों के बारे में बातचीत होती थी इस शो में एक ऐसा केस निकल के बाहर आया जिसे मिस्ट्री लवर को हिला कर रख दिया वो था एक होल यानि एक गड़े के बारे में 1997 में रेडियो शो कॉस्ट में एक ब्राड़कास्ट हुआ था उस शो में एक वैक्ति आये जिसका नाम मिल्स वाटर्स था उन्होंने उस रेडियो के होस्ट को एक बहुत ही मिस्टिरियस होल के बारे मताया जिसको वो मालिक था 1980 में वहां के लोग उस गड़े में कचर डाला करते थे वहां के लोगों का मानना था कि ये होल बॉटमलेस है यानि एक ऐसा होल जो कभी खतम नहीं हो सकता क्योंकि यदि आप किसी भी चीज़ को होल में फेकेंगे तो जब वो होल के बॉटम में हिट करेगी तो आवाज जरूर आएगी जब इस होल के अंदर कुछ भी सामान गिरा जाता था तो कुछ भी आवाज नहीं आता था और इतना ही नहीं अगर कोई इस होल की तरफ फेस करके चिलाता भी था तो जो नॉर्मली एक को आता है वो इस होल में नहीं आ रहा था इससे पताफ़ चलता है कि ये किसना मिस्टिरियस होल है May gł water ko एक idea आया होल को नापने का Carter's wife Law FDA को एक fishing road लिया और उस होल में रसी को unwired करने लगे वो काफी समय तक उस रसी को unwired करने लगे उनकी जो रसी ती वो 24 किलोमेटर तक पहुँच गई तो भी उन्हें पता नहीं चल पाए कि होल कितना गहरा है अगर हम अफिशली बात करें दुनिया का सबसे वड़ा deepest होल है कोला सुपर डीप बोर होल और इसकी जो गहराई है वो 12 किलोमेटर है जब मेल्स ने 24 किलोमेटर तक रसी को अनवायर कर दिया तो वो सोचने लगे कि यह गड़ा सुपर नेचरल है मेल्स वाटर यह भी नोटिस करते थे कि उनका जो डॉक था इस होल से बहुत ज़ादा डरता था आपको पता है होगा कि जो डॉक है नॉर्मली गड़े से बहुत ज़ादा डरते हैं पर 10 मीटर दूर से भी अगर इसे डॉक को नजर इस होल पर पड़ जाए तो वो बहुत कापने लगता था अगर आपको पता हो तो डॉक के ज़ादा सेंस होते हैं इंसान से उन्हें पैरनॉर्मल चीजों को डिटेक्ट करने की शमता होती है ये सब चीजे होने के बाद मेल्स वाटर ने होल के आसपस रहने वाले लोगों के पूछताज करनी शुरू करी और पूछताज में बहुत जादा डिस्ट्रॉबिंग स्टोरीज पताए जिसे सुनोगे तो आप हैरान हो जाओगे एक इंसान ने ये भी कहा कि मेरे एक कुट्टा था वो मर गया था तो मैंने उस कुट्टे को इस गड़े में गेर दिया था और एक दिन बाद वही डॉग रहस्त में तरीके से मेरे घर के पास दिखा तब मेल्स वाटर ने पूछा तुम्हें कैसे पता कि वो तुम्हारा ही डॉग है उस वैक्ति ने बताया कि उस डॉग के गले में एक बेल्ट है जो उसने बांदा है ए नाम का इनी सब अनुभव के बाद मेल्स वाटर उस रेडियो शो में आए जिसके बारे में मैंने आपको शुरुआत से बताया पर जब मेल्स वाटर ने दुनिया को इस रहसमे होल के बारे में बताया उसके बाद बहुत ज़ादा अजीव घटनाई होनी शुरू हो गई एक सुबा मेल अपने होल के पास गए पड़ी और रिसर्च करने के लिए पर तभी दो काले कोट भेने लोग इसके घर पर आए और कहा कि अब तुम इसके पास कभी मत आना ये गौवर्मेंट प्रॉपर्टी है तब मेल ने कहा ये मेरी प्रॉपर्टी है पर उन्होंने मेल को फिर एक बार कहा इस होल के पास एक छोटा सा प्लेन क्रैश हुआ है हम उसकी इंस्पेक्शन कर रहे हैं पर घेर के कर रहे हैं तकि पब्लिक जो है डिस्टब ना हो जाए मेल को यकिन होगा कि वो जो लोग आये हैं गवर्मेंट की तरफ से ये होल के मारा ही आये हैं तब ही वहां के जो गवर्मेंट के लोग आये हैं उन्हेंने मेल से कहा तुम अपने घर हटाओ गए नहीं तो हम तुमें गिरिफतार करके ले जाएंगे और गवर्मेंट को कहेंगे तुम ड्रग सब्लाई करते हैं इसे मेल को अब सही सही पता चल गया कि वो जो लोग है वो इसे फसाना चाते हैं और उस जगा पर कोई प्लेन क्रेश नहीं हुआ तुमी प्लेन गिरने की आवाज आई इसलिए उन्होंने इनका ओफर एक्सेट कर लिया और वो ऑस्ट्रिलिया चले गए आखिर इस होल में है क्या दोर्मेंट ने अपने कबसे में इस होल को कर रखा है इस होल के वारे में कई थियोरी दी गई है जिसे बोल के मैं आपके टाइम बरबाद नहीं करूँगा अगर आपको मेल्स होल के बारे में पार्ट टू वीडियो चाहिए तो आप हमें कोमेंट वाक्स बता सकते हैं तो आपके लिए ये वीडियो पूरी बनाएंगे हमने इस वीडियो में आपकी आदी जाएंग करी दिया है इस वीडियो के जब नेक्स पार्ट आएगा आपको फुल इन्फॉर्मेशन दिया जाएगा अगर आपको इस वीडियो अच्छे लगा तो एक लाइक कर सकते हैं और इस चैनल को सस्क्राइब करना बिल्कुल मत भूलना धन्यवाद